यहाँ पे भी आपका जो Google Ads अकाउंट आपने कनेक्ट किया है वो यहाँ पे आपको लिखा हुआ आ जाएगा। इस तरीके से आपको लिखा हुआ दिख जाएगा लिंक क्रिएटेड। इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप अपने Google Analytics 4 और Google Ads को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है आपके पास Google Ads और Google Analytics 4 का एडमिन एक्सेस होना। इसके बाद आप अपने Google Analytics में आ जाएंगे और यहाँ नीचे जो आपको एडमिन की बटन दिख रही है इस पर हम क्लिक करेंगे और आप एक बार कंफर्म कर लेंगे कि जिस एनालिटिक्स को आपको कनेक्ट करना है उसी का नाम यहाँ पे लिखा हुआ है, उसी अकाउंट का और उसी की प्रॉपर्टी का नाम यहाँ लिखा हुआ है। उसके बाद हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, आपको यहाँ पे Google Ads लिंक की बटन मिलेगी। इस Google Ads लिंक की बटन पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे ऑलरेडी मेरा एक अकाउंट जुड़ा हुआ है, पर मैं आपको बताने के लिए एक और अकाउंट जोड़ के बताता हूँ। मैं यहाँ पे लिंक की बटन को क्लिक करूंगा। इसके बाद ये आपसे पूछेगा चूज़ अकाउंट, तो आपके जितने भी अकाउंट का आपके पास एक्सेस होगा वो सारे अकाउंट्स यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएंगे। उसमें से आपको चूज़ करना है कि इस Google Analytics 4 को आपको किस Google Ads अकाउंट से कनेक्ट करना है। इस केस में आप पहले ही अपना Google Ads अकाउंट खोल के रख लीजिए, क्योंकि हो सकता है आपने अपने Google Ads अकाउंट को नाम ना दिया हो। अगर आपने उसको नाम नहीं दिया है तो आपको उसके आईडी नंबर से मैच करना पड़ेगा। जैसे कि ये मेरा Google Ads अकाउंट है जिसके आखिरी के 4 डिजिट हैं 0509। अब मैं एनालिटिक्स के इस चूज़ Google Ads अकाउंट की बटन को दबाता हूँ और यहाँ से स्क्रॉल करके जिस अकाउंट को मुझे कनेक्ट करना है उस पर मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा और यहाँ मैं कंफर्म के बटन दबा दूंगा। इसके बाद नेक्स्ट, यहाँ पे जो भी ये टिक्स लगे हुए हैं इनको आप लगे रहने दें क्योंकि ये आपके फ़ायदे के लिए ही है। इसके बाद इसको भी इस तरीके से जो भी अगर ये ऑन नहीं है तो इसको ऑन कर दें, ये भी आपके फ़ायदे के लिए है। और यहाँ पे हम सबमिट कर देंगे। इस तरीके से आपको लिखा हुआ दिख जाएगा लिंक क्रिएटेड और आपका Google Ads अकाउंट और उसका नंबर यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा। इसको क्रॉस कर दें। यहाँ पे भी आपका जो Google Ads अकाउंट आपने कनेक्ट किया है वो यहाँ पे आपको लिखा हुआ आ जाएगा, कौन सी तारीख को लिंक हुआ है, किसने लिंक किया है, किस लेवल पे लिंक किया है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिख जाएगी। इसके बाद हम Google Ads में चल के एक बार इसको चेक कर लेंगे। Google Ads में आने के बाद आप यहाँ टूल्स एंड सेटिंग्स की बटन दबाएंगे। इसके बाद आप लिंक्ड अकाउंट्स की बटन दबाएंगे और जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा है Google Analytics GA4 and Firebase linked, यहाँ मैनेज एंड लिंक की बटन दबाएंगे और यहाँ पे आपको अपना Google Analytics अकाउंट का नाम भी दिख जाएगा। उसके आगे यहाँ एक्टिवेट लिखा होगा, इस पर हम क्लिक कर देंगे एक बार और ये पूछेगा क्या आप इसे एक्टिवेट करना चाहते हैं, तो आप यहाँ एक्टिवेट के बटन पे क्लिक कर देंगे। जब आप एक बार एक्टिवेट की बटन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे फिर डीएक्टिवेट लिखा आ जाएगा, यानी कि अब इसको अगर आपको बंद करना है तो ही यहाँ पे क्लिक करना है, अदरवाइज ये आपका काम हो गया है। इसके अलावा अगर आप किसी और टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। आपकी कोई भी डाउट या क्वेरी के लिए या कोई भी सर्विसेज के लिए आप, आप नीचे दिए गए नंबर पर मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं।